नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
शिक्षकों ने राजभवन के समक्ष किया चंडी पाठ व हवन। राजभवन के समक्ष सोमवार को आयोजित महाधरना में वित्त रहित इंटर कॉलेज, उच्च विद्यालय, संस्कृत विद्यालय व मदरसा के शिक्षक बारिश में भी डटे रहे। बारिश में भीगते हुए शिक्षक धरना पर बैठे रहे। शिक्षकों व कर्मचारियों को राज्य कर्मी का दर्जा देने और सरकारी कर्मियों के समान वेतन देने की मांग कर रहे थे। धरना स्थल पर पीला वस्त्र पहने संस्कृत विद्यालय के शिक्षकों ने पूरे विधि विधान पूर्वक चंडी पाठ किया। अंत में हवन करते हुए सरकार को सद्बुद्धि देने की मां दुर्गा से प्रार्थना की। महाधरना के बाद राज्यपाल के नाम राजभवन में मांगों से संबंधित ज्ञापन सौंपा गया। इससे पूर्व राज्य के विभिन्न जिलों से आए सैकड़ों शिक्षक सुबह दस बजे से ही राजभवन के पास एकत्र होने लगे थे। मोर्चा के संजय कुमार ने कहा है कि समस्याओं के समाधान के लिए शिक्षकों को संघर्ष तेज करना होगा। प्रतिनिधियों ने कहा है कि वह पिछले 25 से 30 वर्षों से बिना वेतन के काम कर रहे हैं। ग्रामीण क्षेत्रों के बच्चों को शिक्षित कर रहे हैं। वित्त रहित स्कूल इंटर कॉलेज का अधिग्रहण किया जाए। हाई कोर्ट में जल्द सुनवाई का आग्रह कर सकते हैं Cm Hemant. ईडी के समन के खिलाफ Jharkhand हाई कोर्ट पहुंचे मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन अपनी याचिका पर जल्द सुनवाई का आग्रह करेंगे। मंगलवार को हेमंत सोरेन के अधिवक्ता की ओर से अदालत में मेंशन किए जाने की मांग की जाएगी। बता दें कि ईडी ने सीएम सोरेन को समन जारी कर 4 अक्टूबर को पूछताछ के लिए बुलाया है। हेमंत सोरेन ने ईडी के समन को अवैध बताते हुए हाई कोर्ट में चुनौती दी है। इससे पहले हेमंत सोरेन ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल की थी। सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें हाई कोर्ट में पक्ष रखने का निर्देश दिया था। इसी आलोक में हाई कोर्ट में याचिका दाखिल की गई है, जिसमें कहा गया है कि ईडी ने उन्हें पहले भी अवैध खनन मामले में समन जारी किया था। समन पर वह ईडी के समक्ष उपस्थित होकर अपना बयान दर्ज कराया है। जैक बोर्ड दसवीं बारहवीं के लिए जारी हुआ क्वेश्चन बैंक। सरकारी स्कूल के बच्चे Jharkhand एकेडमिक काउंसिल की दसवीं एवं बारहवीं की परीक्षा में बेहतर प्रदर्शन कर सके, इसके लिए पहली बार क्वेश्चन बैंक तैयार किए गए हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि क्वेश्चन बैंक में प्रश्नों के उत्तर भी दिए गए हैं, ताकि बोर्ड की तैयारी करने वाले विद्यार्थी बेहतर ढंग से उसका अभ्यास कर सके। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के निर्देश पर Jharkhand शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद ने इसे तैयार किया है। अगले साल होने वाली दसवीं एवं बारहवीं परीक्षा की तैयारी कर रहे विद्यार्थियों को इससे काफ़ी मदद मिलेगी। जेसीईआरटी ने इसे न केवल पुस्तक के रूप में प्रकाशित कर प्रत्येक स्कूलों को उपलब्ध कराया, बल्कि इसे डिजिटल रूप में भी जारी कर दिया गया है। इससे विद्यार्थी उसे डाउनलोड कर उपयोग कर सकते हैं।
Ranchi के हॉकी स्टेडियम का Cm Hemant ने किया निरीक्षण। Jharkhand की राजधानी Ranchi में होने वाली एशियन महिला हॉकी चैंपियनशिप की तैयारी जोरों पर है। यह आयोजन 27 अक्टूबर से 5 नवंबर तक होना है। इस चैंपियनशिप में भारत के अलावा जापान, दक्षिण कोरिया, चीन, मलेशिया और थाईलैंड की टीमें भाग लेंगी। इस आयोजन को भव्य और आकर्षक बनाने की तैयारी की जा रही है। Ranchi के मोरहाबादी स्थित हॉकी स्टेडियम में इसका आयोजन होगा। आयोजन को लेकर तैयारियां चल रही है। बता दें, एशियन महिला हॉकी चैंपियनशिप की तैयारी को लेकर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सोमवार को मोराबादी स्थित मरांगोम के जयपाल सिंह मुंडा एस्ट्रोटर्फ स्टेडियम का निरीक्षण किया। इस दौरान आगामी एशियन महिला हॉकी चैंपियनशिप को लेकर की जा रही तैयारियों से मुख्यमंत्री अवगत हुए। Jharkhand कांग्रेस मुख्यालय के सामने पारा शिक्षकों का प्रदर्शन। राष्ट्रपति महात्मा गांधी की जयंती पर बिहार की तर्ज पर वेतनमान और राज्य कर्मी के दर्जा देने की मांग पारा शिक्षकों ने तेज कर रही है। इसको लेकर आकलन परीक्षा पास प्रशिक्षित पारा शिक्षकों ने सोमवार को Ranchi में कांग्रेस प्रदेश कार्यालय के समक्ष धरना प्रदर्शन किया। शिक्षकों ने इस दौरान कांग्रेस कार्यालय में जमकर नारेबाजी की, साथ ही सरकार पर वादा खिलाफी का आरोप लगाया। पारा शिक्षकों ने कहा है कि 2019 में चुनाव से पहले झामुमो कांग्रेस और राजद ने उनकी सेवा नियमित करने, वेतनमान और अन्य कल्याणकारी सुविधाएं देने की बात कही थी, लेकिन सरकार बनने के बाद मांगें पूरी नहीं हुई। आंदोलित पारा शिक्षकों ने कहा है कि 3 अक्टूबर को वो झामुमो कार्यालय के समक्ष प्रदर्शन करेंगे। बारिश ने किसानों के अरमानों पर फेरा पानी। गढ़वा में विगत दो दिनों से रुक रुक कर हो रही बारिश धान के फसल के लिए तो बेहतर साबित हुआ है, लेकिन तिलहन और खेतों में लगे मिर्च, टमाटर जैसी सब्जियों की खेती को नुकसान हुआ है। बता दें कि एक अक्टूबर को चौवालीस मिलीमीटर बारिश हुई है। वहीं रविवार की पूरी रात बारिश हुई, जबकि सोमवार को भी दिन भर रुक रुक कर वर्षा होती रही। इस साल धान की खेती उत्पादन लक्ष्य का महज उनचालीस प्रतिशत ही हुआ है। अभी हो रही बारिश धान की खेती के लिए वरदान माना जा रहा है। खाली पड़े खेतों में अच्छी नमी रहने से रबी फसलों के अच्छे पैदावार की गुंजाइश बढ़ गई थी। हालांकि इस बारिश के बाद हुए तिलहन फसलों को नुकसान ने किसानों की चिंता बढ़ा दी है। इस साल खरीफ मौसम में जिले में लक्ष्य का छिहत्तर प्रतिशत तिलहन की खेती हुई है। जेएमएम का चार से दस अक्टूबर तक सदस्यता विशेष अभियान। दो लाख सदस्य बनाने के लक्ष्य को हासिल करने के लिए झामुमो की ओर से आगामी चार अक्टूबर से विशेष अभियान चलाया जाएगा। इसके लिए प्रखंडवार पर्यवेक्षकों की नियुक्ति कर पार्टी ने उन्हें कार्य दायित्व और जिम्मेदारी सौंप दी है। बता दें कि बीते शनिवार को पार्टी के केंद्रीय महासचिव विनोद पांडे ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर जिला कमेटी के पदाधिकारियों को हर हाल में दो लाख सदस्य बनाने का लक्ष्य हासिल करने का टास्क दिया था। यही नहीं, पार्टी ने सरकार की योजना सिद्धू कान्हू खेल क्लब के प्रत्येक गांव के 25 युवाओं को जोड़ने का भी ऐलान किया है। इस दिशा में जिला कमेटी की ओर से सदस्यता अभियान चलाने के लिए सोमवार को बैठक कर प्रखंडवार पर्यवेक्षकों की नियुक्ति की गई है।
राज्यपाल और सीएम ने बापू को दी श्रद्धांजलि। Jharkhand के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने गांधी जयंती के अवसर पर मोराबादी मैदान स्थित बापू वाटिका पहुंचे और महात्मा गांधी को श्रद्धा सुमन अर्पित किया। दोनों ने गांधी जी की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर उन्हें श्रद्धा सुमन अर्पित किया और उन्हें नमन किया। मौके पर बापू वाटिका स्थित महात्मा गांधी प्रतिमा स्थल पर भजन मंडली के कलाकारों ने बापू के प्रिय भजन और रामधुन प्रस्तुत किए। इस अवसर पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि देश के लिए आज ऐतिहासिक दिन है। हम सभी लोग आज राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की जयंती बड़ी शिद्दत और उमंग के साथ मना रहे हैं। Jharkhand के 9 लाख छात्र छात्राओं को जल्द मिलेगी साइकिल। Jharkhand के अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति, पिछड़े वर्ग और अल्पसंख्यक समुदाय के विद्यार्थियों को राज्य सरकार जल्द ही साइकिल प्रदान करेगी। इसके लिए प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। बता दें, राज्य के 9 लाख विद्यार्थियों के लिए साइकिल खरीद की राशि डीबीटी के माध्यम से उनके खाते में भेजी जाएगी। आदिवासी कल्याण आयुक्त अजय नाथ झा ने सभी जिलों के उपायुक्त से योजना के लाभार्थी छात्र छात्राओं की सूची मांगी है। सभी जिलों को 15 अक्टूबर तक इस योजना से लाभान्वित होने वालों की सूची आदिवासी कल्याण आयुक्त के कार्यालय को उपलब्ध करानी है। पिछले दिनों कैबिनेट ने तीन वित्तीय वर्ष 2020-21, 21-22 और 22-23 के लिए आवंटित राशि को डीबीटी के माध्यम से छात्रों को भेजने का फैसला लिया था। Cm Hemant आज अभ्यर्थियों को सौंपेंगे नियुक्ति पत्र। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन मंगलवार को सैंतालीस सहायक अभियंताओं को नियुक्ति पत्र सौंपेंगे। प्रोजेक्ट भवन स्थित सभागार कक्ष में इसकी तैयारी पूरी कर ली गई है। सहायक अभियंता सीधी भर्ती प्रतियोगिता परीक्षा और सहायक अभियंता सीधी भर्ती प्रतियोगिता परीक्षा में जेपीएससी की ओर से अनुशंसित सैंतालीस अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। मौके पर मंत्री आलमगीर आलम, सत्यानंद भोक्ता भी मौजूद रहेंगे। धन्यवाद।